Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. Students, today in this video we are going to start a new chapter of class 6th history, which is New Empires And Kingdoms. नए साम्राज्य और राज्य। एम्पायर्स जो हैं आपके वो ज्योग्राफिकली लार्ज पॉलिटिकल यूनिट्स होती हैं, मतलब काफ़ी दूर तक फैले हुए, इनको हम साम्राज्य एम्पायर्स बोलते हैं। और किंगडम्स कंपैरेटिवली स्मॉल होते हैं। जो एम्पायर्स पर रूल करते हैं उन्हें एम्परर कहा जाता है, सम्राट, और जो किंगडम्स पर रूल करते हैं उन्हें किंग, राजा कहा जाता है। तो ये जो टाइम पीरियड की हम बात करेंगे इसमें कुछ नए एम्पायर्स और किंगडम्स इमर्ज हुए, जिसके बारे में हमने प्रीवियस चैप्टर में भी पढ़ा। तो चलिए डिटेल में चैप्टर में रीड करेंगे कैसे ये हुआ और कौन-कौन से वो एम्पायर्स हैं। उससे पहले अगर कोई भी बच्चा नया हो चैनल पर, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Okay, let's begin. Arvind plays a king. Arvind ने किंग को, अ, का रोल प्ले किया, अरविंद एक राजा बना। Arvind had been chosen to act as a king in the school play. School में एक नाटक हो रहा था जिसमें अरविंद को राजा बनना था। He had expected to march solemnly in splendid robes. तो उसने एक्सपेक्ट तो ये किया था, उम्मीद तो ये की थी कि वो अपने स्प्लेंडेड रोब्स में, अपने शाही वेशभूषा भूषा में एकदम सॉलमली शान से मार्च करेगा, इधर उधर घूमेगा। टू ट्विल हिज मुस्टैचेस, अपनी मूछों पर ताव देगा। And wield the silver paper wrapped sword with gusto, और वील्ड करेगा। वील्ड मतलब अपने पास हथियार रखने को कहते हैं। जो सिल्वर पेपर में रैप स्वॉर्ड है, क्योंकि असली स्वॉर्ड तो मिलेगी नहीं बच्चों को, लेकिन देखा होगा ना जब आपको स्वॉर्ड तलवार बनानी होती है तो सिल्वर पेपर में इस तरीके से करके उसको सिल्वर उसमें लपेट देते हैं। कई बार, अ, बच्चों को देखा गया फॉइल पेपर भी वो यूज़ करते हैं ताकि वो इफेक्ट आए। विद गस्टो, पूरे इंजॉयमेंट के साथ, पूरे स्टाइल के साथ वो ये करेगा। इमेजिन हिज सरप्राइज, सोचिए कि वो कितना हैरान हुआ होगा। When he was told he would also have to sit and play a veena, जब उसको ये कहा गया कि ये राजा, तुम राजा बने हो, तुम्हें अब बैठना है और वीणा बजानी है एंड रिसाइट पोएट्री, और, अ, पोएट्री गानी है, कविताएँ गानी है। तो कहाँ उस बेचारे ने सोचा था कि शाही वेशभूषा मिलेगी, लंबी मूछें होंगी, है ना, तलवार मिलेगी हाथ में, ऐसे घूमूँगा मैं ऐसी शान से। लेकिन कहा क्या गया, ये लो वीणा बजाओ यहाँ बैठ के और पोएट्री गाओ। तो वो कहता है अ म्यूजिशियन किंग, कि एक राजा जो म्यूजिशियन है, हु वॉज that, ये कौन है, ही वंडर्ड, वो सोचने लगता है कि ये कौन सा राजा है भाई जो मुझे बना दिया गया है। Prashastis and what they tell us, प्रशस्ति क्या है और वो हमें क्या बताती है। ये वर्ड आप पहले भी सुन चुके हैं अगर आपको याद है, फिफ्थ क्लास में कुंवर सिंह की कहानी, डाकिए की जो कहानी थी उसमें ये सुना होगा आपने, प्रशस्ति पत्र। प्रशस्ति पत्र डिपार्टमेंट की तरफ से कई बार दिए जाते हैं लोगों को उनकी तारीफ में, जो कि वो जो कुंवर सिंह थे डाकिया, उनको मिला भी था जब कोई बहुत अच्छा काम करते हैं, मतलब प्रशंसा वाले, तारीफ वाले पत्र। खैर यहाँ पर देखते हैं प्रशस्ति क्या है और क्या किस बारे में वो हमें बताएंगी। Arvind was suppose to be acting as Samudragupta. तो जिस राजा की हम बात कर रहे हैं वो समुद्रगुप्त थे जिनकी एक्टिंग करने को मिली थी अरविंद को। A famous ruler of dynasty known as Guptas. Gupta dynasty के, गुप्त वंश के ये काफ़ी फेमस किंग थे, काफ़ी फेमस फेमस रूलर थे, शासक थे Samudragupta. We know about Samudragupta from a long inscription inscribed on Ashokan pillar at Ahmedabad. Ahmedabad में अशोक का पिलर था, अशोक के बारे में हम previous I think last to last chapter में पढ़ चुके हैं। तो उनके ही पिलर के ऊपर इन्होंने इंस्क्राइब कराया हुआ था अपना एक काफ़ी लंबा inscription. It was composed by kavya, composed as a kavya by Mahasena. Mahasena एक पोएट थे, एक मिनिस्टर भी थे, एक कवि और एक मंत्री दोनों ही थे समुद्रगुप्त के कोर्ट में। उन्होंने इसको कंपोज किया था, उन्होंने पूरे इसको लिखा था, एक काव्य की तरह लिखा था और काव्य के रूप में, कविता के रूप में जो ये इंस्क्रिप्शन मिला है समुद्रगुप्त के बारे में अशोका के पिलर के ऊपर। आप समझ गए, पिलर गड़वाया था अशोका ने, उसके ऊपर इंस्क्राइब कराया समुद्रगुप्त ने। This inscription is of a special kind, और ये जो इंस्क्रिप्शन है ये एक स्पेशल तरीके का है, नोन एज प्रशस्ति, जिसको प्रशस्ति कहा जाता है। प्रशस्ति एक संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब है इन प्रेज ऑफ, मतलब इसकी प्रशंसा में, इसकी तारीफ में। While Prashastis were composed for some of the rulers you read about in chapter 9. Chapter 9 में कुछ रूलर्स के बारे में आपने पढ़ा था, उनकी भी प्रशस्तियाँ लिखी गई है इससे पहले, जैसे कि गौतमी पुत्र श्री सतकर्णी, इनके बारे में आपने पढ़ा था ना, सातवाहंस के ये किंग थे। They become far more important from the time of Gupta. लेकिन गुप्त के टाइम के बाद ये काफ़ी फेमस हो गए। जितने भी राजा थे वो अपनी प्रशस्ति जरूर ज़रूर इंस्क्राइब कराते थे ताकि बाद में लोग पढ़ सके और जो भी उन्होंने कोई बैटल जीती या फिर वो कितने अच्छे हैं या अपनी तारीफ़ों में वो लिखवाते थे। समुद्रगुप्त की प्रशस्ति देखिए क्या है। Let us see what Samudragupta Prashasti tell us. देखते हैं कि इनकी प्रशस्ति से हमें क्या पता लगता है। The poet praise the king in glowing terms. जो पोएट है उन्होंने काफ़ी इनकी तारीफ की है एज अ वॉरियर, कि किस तरीके से एक योद्धा के रूप में युद्ध के मैदान में, as a king who won victories in battle, एक राजा जिन्होंने कि कई युद्ध जीते हैं, who was learned and the best of poet, जो कि काफ़ी लर्नेड भी थे, विद्वान भी थे और बहुत अच्छे कवि भी थे। ये कुछ चीज़ें उनके बारे में उसमें लिखी हुई है। He is also described as equal to the gods, और उनको ईश्वर के बराबर, भगवान के बराबर माना गया है। The Prashastis was composed in very long sentences. ये काफ़ी लंबे लंबे सेंटेंसेस में लिखी गई है। Here is a part of one such sentence. यहाँ पर देखिए आपको एक सेंटेंस का पार्ट भी दिया गया। ओ गॉड, यहाँ से यहाँ तक ये एक ही सेंटेंस है।
Whose body was most charming, being covered with the plenteous beauty of marks of hundreds of scars caused by battle, axes, arrows, spikes, spears, barbed darts, swords, iron clubs, javelin, barbed arrows, long arrows and many other weapons. तो ये कह रहे हैं जिनकी जो बॉडी है, जिनका जो शरीर है वो बहुत चार्मिंग है, क्योंकि वो कवर्ड है पूरा किस चीज़ से, plenteous beauty of marks of hundreds of scars, उसमें बहुत सारे कई सौ घाव है, उससे वो उसकी सुंदरता से वो भरा हुआ है। और वो किससे हुए हैं, क्या कारण है उनका, बैटल में, लड़ाई में, युद्ध में जो एक्सेस यूज़ हुए, कुल्हाड़ियों से, तीरों से, भालों से, बर्छी से, तलवारों से, लोहे की जो गदाएँ होती हैं उनसे, और आपके जो नुकीले तार है, कई सौ हथियार जो उसमें यूज़ किए गए हैं, उनकी वजह से उनके शरीर पर बहुत सारे घाव है, जिसकी वजह से ही उनकी बॉडी इतनी चार्मिंग है। मतलब वो बताना चाह रहे हैं कि कितने ये बहादुर हैं, कितने फियरलेस हैं और कितने उससे लड़ाई में लड़ते हैं। एज अ वॉरियर ये इनकी तारीफ़ की गई है। If you look at map seven, page hundred and five पे आपको मैप दिया हुआ है, हम अभी देखेंगे भी उसको। आप देखेंगे कि उसमें कुछ एरिया शेडेड है ग्रीन से, उसके बाद सीरीज ऑफ रेड डॉट्स हैं ईस्ट कोस्ट पे, इस तरफ रेड डॉट्स मिलेंगे आपको, and you will find areas marked in purple and blue as well. Purple और ब्लू मतलब चार अलग अलग हुआ है, पर्पल वाला एरिया, ब्लू वाला एरिया, ग्रीन और कुछ रेड डॉट्स। ये मैप बेस्ड है इन्फॉर्मेशन जो दी गई है प्रशस्ति में, और जहाँ पर हरिशेन ने डिस्क्राइब किया है चार अलग काइंड ऑफ रूलर्स, चार अलग तरीके के रूलर्स जिनके साथ समुद्रगुप्त की पॉलिसीज़ कैसी थी। देखिए, पहले तो आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि ये जो हम एम्पायर की बात कर रहे हैं, एम्पायर अगर है, एम्परर और रूलर में काफ़ी डिफरेंट, काफ़ी डिफरेंस है। एम्परर वो है जिसका ये पूरा एम्पायर है, जो जिसकी बात इस पूरे उसमें मानी जाएगी, वो किसी को कुछ भी कहे, लेकिन सभी जगह वो अकेला तो रूल नहीं कर सकता, बिल्कुल इम्पॉसिबल है। अगर वो यहाँ रूल करेगा उसको पता ही नहीं होगा यहाँ पर क्या चल रहा है। तो वो क्या होता है कि अलग-अलग जगहों पर रूलर्स होते हैं, रूल वही लोग करते हैं, लेकिन उन्हें एम्परर को टैक्स देना पड़ता है, गिफ्ट देने पड़ते हैं, उन्हीं के ही वहाँ पर रूल चलते हैं, उनकी बात माननी पड़ती है। तो यहाँ पर जो आपको चार अलग-अलग ये दिए हुए हैं, चारों जगहों के रूलर के साथ इनकी अलग-अलग जो पॉलिसीज़ थी समुद्रगुप्त की वो थी, इनके साथ अलग थी, ये जो पर्पल से मार्क्ड है ये इनके साथ अलग थी, ब्लू वालों के साथ अलग, और ये जो रेड डॉट्स हैं इनके साथ अलग थी। तो क्या इनकी पॉलिसीज़ थी वो अभी हम देखेंगे। सबसे पहले the ruler of Aryavrat, the area shaded in green on the map, map में जो ग्रीन एरिया है आर्यव्रत के जो रूलर्स हैं, here there were nine rulers who were uprooted. यहाँ पर नौ रूलर्स थे पहले जिनको कि हरा के the kingdom was made a part of Samudragupta empire. Samudragupta ने उन्हें हरा के अपने किंगडम का, एम्पायर का उसको पार्ट बना लिया था। इन किंगडम्स को छोटे छोटे नौ वो थे, उनको हराया।
और अपने किंगडम में उनको जोड़ लिया। ये आर्यव्रत की बात हुई जो ग्रीन वाला पार्ट है। The inner circle of neighbouring state, आसपास के जो स्टेट का इनर सर्कल था, including Assam, coastal Bengal, Nepal and number of Gana Sangh. In the north west में जो गण संघ थे जिसको पर्पल में मार्क किया गया, they brought tribute, followed his order and attended his court. वो इसके कोर्ट में, यहाँ के जो रूलर्स थे इसके समुद्रगुप्त के कोर्ट में आते थे, उसको अटेंड करते थे, उनके लिए गिफ्ट्स भेजते थे, उनके वहाँ पर रूल्स भी चलते थे ये पूरे एरिया में यहाँ तक, मतलब ये भी उसके एम्पायर में ही इंक्लूडेड था। तो गुप्ता का कितना, गुप्ता जो डायनेस्टी है काफ़ी वास्ट डायनेस्टी है वो। नेक्स्ट देखते हैं थर्ड में, ओके एक हमने छोड़ दिया इसमें, सेकेंड पॉइंट रह गया हमारा, the rulers of Dakshin Path. दक्षिण पथ के जो रूलर्स थे, here there were twelve rulers, यहाँ पर बारह रूलर्स थे। Some of whose capital are marked with red dots on the map. Map पे रेड डॉट्स जो है वो उनकी कैपिटल दिखाई गई है आपको। They surrender to surrender to Samudragupta after being defeated. Samudragupta ने उन्हें हराया, उसके बाद उन्होंने सरेंडर कर दिया and he then allowed them to rule again. उन्होंने फिर से उनको रूल करने दिया कि ठीक है आप यहाँ के रूलर हो, लेकिन ये अब मेरे एम्पायर का हिस्सा है क्योंकि मैं इसको जीत चुका हूँ। आप समझ रहे हैं किस तरीके से एम्पायर चलता था। तो ये देखिए, ये उनकी कैपिटल्स हैं जो यहाँ पे बारह रूलर्स थे जिनको कि समुद्रगुप्त ने हरा के यहाँ तक अपना एम्पायर बढ़ा लिया था। हालांकि रूल वही कर रहे थे जो पहले थे, उन्होंने सरेंडर कर दिया था बाद में। लास्ट है the rulers of outlying area, बाहर के जो एरिया के जो रूलर्स थे, marked in blue on the map, जिनको ब्लू से मार्क किया गया है, perhaps the descenders of Kushans and Shaka, वो शायद से शक्स और कुषाण के डिसेंडर्स रहे हो, उन्हीं के वंश के लोग रहे हो। और जो श्रीलंका के रूलर्स थे उन्होंने सबमिट कर दिया था, वो सबमिटेड टू हिम एंड अधीनता उनकी स्वीकार कर ली थी कि ठीक है हम आप ही के अंडर है, and offered daughters in marriage, और अपनी लड़कियों की शादी भी समुद्रगुप्त से करा दी थी। तो ये हम बात कर रहे हैं यहाँ पर श्रीलंका में, और ये जो ऊपर का पूरा एरिया है बाहर का, मतलब यहाँ तक कुषाण किया वो चलता था, यहाँ तक उसका एम्पायर था। तो यहाँ के रूलर्स ने भी सबमिट कर दिया था। ओके, अब हम बात यहाँ पर विक्रम संवत देख लेते हैं, कैलेंडर जिस जो हिंदुओं का है। The era beginning in 58 BC is traditionally associated with Gupta king. जो इरा थी बीसी यानी कि before Christ, Christ Jesus Christ से भी जो नॉर्मल हमारा इंग्लिश कैलेंडर है उससे 58 साल पहले वो गुप्त किंग की थी जिनका नाम था Chandragupta second, who had founded it as a mark of victory over Shaka and assume the title of Vikramaditya. उन्होंने शक्स को हराया था, शक जो राजा है उनको हरा के, और इसके बाद उन्हें विक्रमादित्य की पदवी मिली थी। और इसी उसमें, इसी उसको मार्क कराते हुए, इसी के प्रतीक के रूप में, इसी विक्ट्री के प्रतीक के रूप में उन्होंने जो कैलेंडर है उसका नाम विक्रम संवत रखा था, विक्रमादित्य से विक्रम संवत। ओके, चलिए, जेनेलॉजीज मतलब related to generation. Most prashastis also mention the ancestors of the rulers. प्रशस्ति में ऐसा नहीं है कि अपनी ही तारीफ सिर्फ रूलर कराता था, उनके एंसेस्टर्स की भी होती थी, उनके पूर्वजों की। This one mention Samudragupta great grandfather. यहाँ पे उन्होंने अपने परदादा, ग्रैंडफादर, दादा, फादर एंड मदर की भी प्रशस्ति कराई थी। हिन his mother Kumara Devi, उनकी जो मदर थी उनका नाम कुमारा देवी था, बिलोंग टू लिच्छावी गण। वो लिच्छावी गण से बिलोंग करती थी। गण के बारे में आपने प्रीवियस चैप्टर्स में पढ़ा है। वाइल his father, जबकि उनके जो फादर थे Chandragupta, was the first ruler of Gupta dynasty to adopt the grand title of Maharajadhiraj. इनके जो फादर थे समुद्रगुप्त के, चंद्रगुप्त जिनका नाम था, वो पहले रूलर थे गुप्त डायनेस्टी के जिन्हें महाराजाधिराज का ग्रैंड टाइटल मिला था। A title that Samudragupta also used. Maharaja, Maharajadhiraj का जो टाइटल है समुद्रगुप्त ने भी यूज किया। His great grandfather and grandfather are mention simply as Maharaja. उनके जो परदादा दादा थे उनको सिर्फ महाराजा कहा गया, पिताजी को उन्होंने महाराजाधिराज कहा और खुद को भी महाराजाधिराज कहा। It seems as if the family gradually rose to importance. ऐसा लगता है इसको पढ़ के कि जो फैमिली है ये गुप्त की, ये धीरे धीरे इनकी जो इम्पोर्टेंस है वो बढ़ती जा रही थी। Arrange these titles in order of importance. सबसे important Maharajadhiraj, Maharaja and then Raja. Samudragupta in turn figures in the genealogies. List of, उनकी जो लिस्ट ऑफ एंसेस्टर्स हैं उसमें, अ, समुद्रगुप्त जो है of the later ruler of the dynasty. Samudragupta का जिक्र बाद की जो जेनोलॉजीज हैं, बाद में जो उन्होंने एंसेस्टर्स की लिस्ट लगवाई थी उसमें भी इनका जिक्र मिलता है। जैसे कि उनके जो लड़के हैं चंद्रगुप्त टू, उन्होंने अपनी जो जेनोलॉजीज बनवाई उसमें भी समुद्रगुप्त के बारे में लिखा गया है। We know about him from inscriptions and coins. Samudragupta के बारे में हमें कुछ इंस्क्रिप्शन से जो पत्थरों को काट के लिखवाए गए हैं और कॉइन्स से भी मिलता है। ही लेड कॉइन्स पे जैसे हमने देखा वीणा बजाते हुए हैं वो, जिससे पता लगता है कि वो, अ, उनका जो, अ, रुचि थी, इंटरेस्ट जो था वो म्यूज़िक की तरफ भी था। He led an expedition to western India. उन्होंने वेस्टर्न इंडिया की तरफ भी, अ, प्रस्थान किया, एक्सपेडिशन निकाला। Where he overcame the last of the Shaka, जहाँ पे उन्होंने आखिरी शक राजा जो था उसको, उस तक को ओवरकेम कर लिया था। According to the later belief, अगर हम मतलब उस तक को हरा दिया था। अगर हम कुछ विश्वास बाद के जो कुछ बिलीफ्स हैं उनको माने, his court was full of learned people. उनका जो कोर्ट था वो लर्नेड लोगों से, विद्वान लोगों से भरा हुआ था। About some of them you will read in chapter 11. उनके बारे में हम चैप्टर 11 में पढ़ेंगे। अ, आपने अगर थोड़ा सा मैं बताऊं, कालिदास और आर्यभट्ट नाम आपने ज़रूर सुने होंगे। वो एक्चुअली कहा जाता है कि समुद्रगुप्त के टाइम पर ही थे, उन्हीं के कोर्ट में थे।
अब हम बात करते हैं हर्षवर्धन और हर्षचरित की। While we can learn about Gupta rulers from their inscriptions and coins, we can find out about some kings from biographies. जैसे गुप्त के बारे में हम पढ़ते हैं, उन्होंने जो इंस्क्राइब कराए हैं पत्थरों के ऊपर या फिर जो पिलर्स हैं उसके ऊपर कॉइन्स पे चीज़ें लिखवाई गई है, छपवाई गई है, वहाँ से हमें मिलता है। लेकिन कुछ ऐसे भी राजा है जिनकी बायोग्राफी है, जीवनी से उनके बारे में पता लगता है, जैसे कि हर्षवर्धन। जैसे कि आजकल कई फेमस लोगों की बायोग्राफी लिखी जाती है, ऐसी इनकी भी बायोग्राफी है। Harshvardhan who ruled nearly 1400 years ago, जिन्होंने कि आज से लगभग 1400 ईयर्स अगो रूल किया साल पहले, वॉज वन सच रूलर, वो उन्हीं रूलर्स में से एक है। His court poet, उनके जो कोर्ट के जो पोएट थे, जो उनके दरबार के कवि थे, बाणभट्ट उनका नाम था, wrote his biography the Hari the Harshacharita in Sanskrit. उन्होंने बाणभट्ट ने हर्ष की जीवनी लिखी थी, बायोग्राफी लिखी थी, जिसका नाम था हर्षचरित, और वो किस में लिखी गई थी? संस्कृत में। इंपॉर्टेंट लाइन है, क्वेश्चन आ सकता है किन्होंने लिखी? बाणभट्ट ने। कौन सी लैंग्वेज में? संस्कृत में। नाम क्या था? Harshacharita. This gave us the geology of Harsh, genealogy of Harsh and ends with his becoming king. इसकी शुरुआत होती है उनकी जेनोलॉजी से, जहाँ पर उनकी जनरेशन के बारे में बताया गया, उनके फादर, ग्रेट ग्रैंडफादर कौन थे, और ख़त्म ये उनकी जो बायोग्राफी है ये होती है जब वो राजा बन गए तब। Xuanzang about whom you read in chapter nine, Xuanzang जिनके बारे में आपने चैप्टर नाइन में पढ़ा भी था, also spend a lot of his time at Harsh's court. उन्होंने अपना काफ़ी टाइम हर्ष के कोर्ट में भी बिताया। And left a detailed account of what he saw, और काफ़ी डिटेल में लिखा है जो उन्होंने यहाँ पर देखा। तो क्या लिखते हैं वो? Harsh was not the eldest son of his father. Harsh जो है अपने पिताजी के सबसे बड़े लड़के नहीं थे, but became king of Thanesar after both his fathers and eldest brother died. लेकिन पहले आप जानते हैं बड़ा लड़का ही राजा बनता था, लेकिन उनको राजा बनाया गया क्योंकि उनके पिताजी की और बड़े भाई की डेथ हो गई थी, तो वो थानेसर के राजा बने थे। His brother in law was the ruler of Kannauj, और उनके जो ब्रदर इन लॉ थे, बहन के जो हस्बैंड थे, वो कन्नौज के राजा थे। And he was killed by the ruler of Bengal, उनको बंगाल के रूलर ने मार दिया। Harsh took over the kingdom of Kannauj and then led an army against the ruler of Bengal. पहले तो उन्होंने कन्नौज का जो किंगडम था उसको टुक ओवर किया, टेक ओवर किया, और उसके बाद कन्नौज सॉरी बंगाल के जो राजा थे उसके ऊपर भी अपनी आर्मी को वो लेके गए, उसके ऊपर भी उन्होंने चढ़ाई की। ये देखिए दोनों आपको दिखा देते हैं। थानेसर यहाँ पर हर्ष थे, कन्नौज यहाँ पर उनके सिस्टर इन लॉ सॉरी माफ़ करिएगा ब्रदर इन लॉ रूल करते थे, और जिनको की जिनकी डेथ हो गई थी, और यहाँ से इन्होंने टेक ओवर कर लिया था, बाद में इन्होंने इनको हराया और फिर बंगाल के जो राजा थे वहाँ तक अपनी आर्मी को लेके गए, उन पर भी हमला किया।
Although he was successful in the east, वो ईस्ट में तो सक्सेसफुल रहे, and conquered Magadha and probably Bengal also, he was not as successful elsewhere. यानी कि वो इधर बंगाल को और यहाँ पर, ओके, यहाँ तक तो इधर जब उन्होंने इधर रूट किया तो यहाँ पर वो सक्सेसफुल रहे, जीता, लेकिन कहीं और वो हर्षवर्धन जो है इतने सक्सेसफुल नहीं रहे। He tried to cross the Narmada to march into Deccan. उन्होंने नर्मदा को क्रॉस करना चाहा डेक्कन में मार्च करने के लिए, but was stopped by ruler belonging to Chalukya dynasty Pulakeshin two. लेकिन उन्हें चालुक्य डायनेस्टी के जो रूलर थे उन्होंने वहीं पर रोक लिया, जिनका नाम था पुलकेशिन टू। यानी कि वो इससे इधर आना चाह रहे थे, ऊपर तो पूरा उन्होंने इधर पूरा जीत लिया था, उसके बाद वो नर्मदा से जब इधर आने लगे, ये नर्मदा रिवर है, तो यहाँ पर पुलकेशिन थे चालुक्य किंग, उन्होंने उनको वहीं पर ही रोक लिया। अब हम बात करते हैं the Pallavas, Chalukyas and Pulakeshins प्रशस्ति। इनकी प्रशस्ति हमें क्या बताती है? The Pallavas and Chalukyas were the most important ruling dynasties in South India during this period. इस पीरियड में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो रूलिंग डायनेस्टीज थी साउथ इंडिया की अगर हम बात करें वो थे पल्लव और Chalukya. The kingdom of the Pallavas spread from the region around their capital Kanchipuram to the Kaveri delta. अगर हम पल्लवों की बात करें, पल्लव का जो किंगडम था, राज्य जो था, वो फैला हुआ था उनकी कैपिटल कांचीपुरम से लेकर कावेरी डेल्टा तक। वाइल that of Chalukyas, लेकिन अगर हम चालुक्य की बात करें वो सेंटर्ड अराउंड रायचूर दोआब, वो रायचूर दोआब के आसपास ही था, between the rivers Krishna and Tungabhadra, Krishna और तुंगभद्रा रिवर के बीच में ही। ये देखिए यहाँ पर ये दिख रहा है आपको, ये चालुक्याज के उसमें बताया हुआ है, ये है आई होल, इनकी कैपिटल थी ये, और ये पल्लवाज के बारे में बताया हुआ है आपको। यहाँ पर चेराज भी थे, पांड्याज भी थे, चोल जिनके बारे में हम पिछले उससे ही पढ़ रहे हैं, पांड्या, चेराज, चोल, पल्लवाज और ये चालुक्याज, ये कुछ साउथ इंडिया के हमारे इंपॉर्टेंट किंग्स हैं अभी। Aihole the capital of Chalukyas was an important trading centre, क्योंकि कोस्टल एरिया था आई होल, अभी मैंने दिखाया आपको, वो चालुक्य की कैपिटल भी थी। It developed as a religious centre with a number of temples, और इसको एक रिलीजियस सेंटर बना दिया गया जहाँ पर बहुत सारे मंदिर थे। The Pallavas and Chalukyas frequently raided one another's land. Chalukya और जो पल्लवास थे, पल्लव और चालुक्य जो थे वो एक दूसरे के लैंड पे रेड करते रहते थे, specially attacking the capital city, specially वो अटैक करते थे उनकी कैपिटल सिटीज़ पर, which was, which were prosperous towns, जो कि काफ़ी, अ, प्रॉस्पेरस थे, समृद्ध शहर थे।
The best known Chalukya ruler was Pulakeshin second. Pulakeshin second सबसे बेस्ट नोन, सबसे प्रसिद्ध चालुक्य किंग थे। हमने देखा भी हर्षवर्धन को उन्होंने ऊपर ही रोक लिया था, वहीं हरा दिया था, नीचे तक नहीं उनको आने दिया। We know about him from Prashasti composed by his court poet Ravi Kirti. उनके उसमें एक पोएट थे, यानी कि इस टाइम तक प्रशस्ति का काफ़ी चलन चल गया था, जैसे आपको बताया भी गया है ऊपर। तो उनके कोर्ट में एक पोएट थे जिनका नाम था रवि कीर्ति। उन्होंने इनकी प्रशस्ति लिखी है। This tell us about his ancestors. उसमें पहले तो उनके एंसेस्टर्स के बारे में बताया गया है, जो उनके पूर्वज रहे थे, who are traced back through four generation from father to son. उससे पहले चार जनरेशन इनकी रह चुकी थी। पुलकेशिन अगर हम बात करें चालुक्याज में, Pulakeshin evidently got the kingdom from his uncle. और पुलकेशिन को जो किंगडम है, जो राज्य है, ये एक्चुअली में उनके अंकल से, उनके चाचा से मिला था। According to Ravi Kirti, Ravi Kirti ये कहते हैं he led expeditions along both the west and the east coast. उन्होंने अपनी जो सेना को लेके वो दोनों ही ईस्ट वेस्ट दोनों कोस्ट तक गए। Beside he checked the advance of Harsha. ये तो हमने देखा कि उन्होंने हर्ष को आगे बढ़ने से भी रोका। There is an interesting play of words in the poem. Poem में एक बहुत इंटरेस्टिंग प्ले भी है, प्ले ऑफ वर्ड्स हैं, मतलब शब्दों से थोड़ा मजाक बनाया हुआ है। हर्ष मीन्स हैप्पीनेस, हर्ष मतलब खुशी होता है। The poet says that after this defeat, poet ये कहता है कि इस हार के बाद Harsh was no longer Harsh, मतलब थोड़ा सा मजाक उसमें कि हर्ष अब हर्ष नहीं रहा इस हार के बाद, ऐसा उन्होंने पुलकेशिन की प्रशस्ति में लिखा है, उनकी तारीफ में लिखा हुआ है। Pulakeshin also attack the Pallava king, Pallava जो किंग थे उनको भी उन्होंने अटैक किया। Who took shelter behind the walls of Kanchipuram, जिन्हें फिर कांचीपुरम की दीवारों के पीछे जो है शरण लेनी पड़ी थी। But the Chalukya victory was short lived, लेकिन चालुक्य की जो ये विक्ट्री थी, ये जो विजय थी, जीत जो थी, ये काफ़ी कम टाइम के लिए थी। Ultimately both the Pallava and Chalukyas gave way to new rulers belonging to the Rashtrakuta and Chola dynasty. Chalukya और पल्लव किंग को दोनों को ही, दोनों का रास्ता साफ कर दिया, दोनों को ख़त्म कर दिया किन्होंने, राष्ट्रकूट और जो चोल डायनेस्टी के जो रूलर्स थे उन्होंने, जिनके बारे में आप सेवेंथ क्लास में डिटेल में पढ़ेंगे, हालांकि मैप में आपको अभी भी दिया हुआ है ऊपर। So that's all for now students, अभी के लिए इतना ही। काफ़ी सारे न्यू किंगडम्स, छोटे छोटे किंगडम्स के बारे में आपको इसमें बताया हुआ है। सबसे पहले तो गुप्त डायनेस्टी जो कि इतनी बड़ी थी, उसमें मेन समुद्रगुप्त, उसके बाद आपको हर्षवर्धन के बारे में बताया एंड फाइनली पुलकेशिन, और इसके आसपास जो कुछ और छोटे मोटे हमारे किंगडम्स थे, पल्लव थे, उसके बाद चोल एंड जो राष्ट्रकूट नए आए और चालुक्य। सो होपफुली चैप्टर यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। बाकी जो किस तरीके से इनको किंगडम्स को एडमिनिस्टर किया जाता था ये हम लोग पार्ट टू में देखेंगे। That's all for now, thank you so much for watching.